हाय एवरीवन, स्वागत है आपका चैनल StudyJet में। जो hssc के डिप्टी सेक्रेटरी हैं अजय अनिल नागर, उनको गिरफ्तार किया गया था। तो उसी मामले में जब विजिलेंस की टीम ने छानबीन की तो और मामले सामने आए हैं। तो देखिएगा कि जो डेंटल सर्जन है उसका तो अभ्यर्थी को रेट देना होता था 35 से 40 लाख रुपए। अगर आपको डेंटल सर्जन लग रहा है तो 35 से 40 लाख रुपए दीजिए, आपको डेंटल सर्जन की नौकरी मिल जाएगी। फिर आती है Staff Nurse, HCS, VLDA और ANM के एग्ज़ाम, तो उनके लिए आपको 10-10 लाख रुपए, 20-20 लाख रुपए देने होंगे, तो आपका फाइनल तो सेलेक्ट जो एग्ज़ाम है वो पास करवा दिया जाएगा। तो देखिए HCS का जो रेट था वो 20 लाख रुपए था। जो Staff Nurse, VLDA, ANM की जो परीक्षा थी वो 10-10 लाख रुपए में, और 150 के करीब लोगों को ये परीक्षा पास करवाई जा चुकी है, यानी कि उनका जो पेपर है वो बिल्कुल पास करवा दिया गया है। ऐसे नहीं है कि रुपए ले लिए और पास नहीं करवाया, पास करवाया है उनको। और देखिए टोटल कितने कितने कैंडिडेट हैं। तो HCS का जो प्री एग्ज़ाम हुआ है उसमें 2 कैंडिडेट को पास करवा दिया गया है 20-20 लाख रुपए में, और 40 Staff Nurse कैंडिडेट, 4 VLDA, 16 ANM अभ्यर्थी पास करवाने के लिए 10 लाख रुपए लेकर परीक्षा पास करवाई, यानी परीक्षा भी पास करवा दी है उनकी। और विजिलेंस की टीम ने जो छापेमारी की उसमें से 2 करोड़ 10 लाख रुपए अजय नागर के घर से बरामद हुए हैं। और ये अनिल नागर जो है, जो डिप्टी सेक्रेटरी है hssc में, तो hssc में डिप्टी सेक्रेटरी का कोई पद ही नहीं है, लेकिन ये उद पर, उस पद पर विराजमान थे। तो ये इस पद प्रकार से ये इसकी यहाँ पर नौकरी किस, किसने लगवाई, तो ये भी शक के दायरे में। तो देखिए वो कहाँ पर न्यूज़ आई है, तो ये देखिएगा कि hssc में पद नहीं फिर कैसे हुई नियुक्ति, यानी कि hssc है उसमें डिप्टी सेक्रेटरी का कोई आधिकारिक पद नहीं है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर अनिल नागर के लिए ये, ये है नया पद कैसे बन गया। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट हेमंत कुमार ने बताया कि अक्टूबर 2020 में जब सरकार ने HCS की कैडर संख्या निर्धारित की थी तो उस आदेश में HCS के कैडर में यह पद नहीं है। आईएएस कैडर में एक पद hssc सचिव का तय है। इस पर 2005 बैच के आईएएस भूपेंद्र सिंह कार्यरत हैं। यानी कि एच, hssc में ये पद ही नहीं है डिप्टी सेक्रेटरी का, लेकिन ये उस पद पर किस प्रकार विराजमान थे, किस प्रकार किसने ये पद बनाया, तो वो भी शक के दायरे में है। तो अब देखिए इन ये नौकरी किस प्रकार लगवाते थे वो देखिएगा तरीका। तो देखिएगा तरीका कि सबसे पहले आप किसी भी वीआईपी के जानकार नहीं होने चाहिए, यानी कि जो भी एमएलए, एमपी, कोई भी बड़ा अधिकारी है उसके आप जानकार नहीं होने चाहिए। सबसे पहली कंडीशन है कि ये। और फिर देखिएगा कि सेटिंग इतनी ज़बरदस्त कि परिणाम जारी होने के आठ दिन पहले ही पा, पास होने की जानकारी, यानी कि इतनी ज़बरदस्त सेटिंग कर रखी थी कि पेपर पास किस प्रकार करवाना, सब कुछ सेट था कि आठ दिन पहले ही, यानी कि एग्ज़ाम जो रिजल्ट आने वाला है उसके आठ दिन पहले ही कैंडिडेट को बता देते थे कि तेरा सिलेक्शन हो गया है। देखिएगा और तरीका क्या था कि किस प्रकार से ये पूरी सेटिंग करते थे कि पैसे देने के बाद परीक्षार्थी को लिखित परीक्षा में ओएमआर शीट में 30 से 40 परसेंट ही हल करने होंगे और बाकी खाली छोड़ने होंगे। बाकी का काम आयोग के अधिकारी और पेपर चेक करने वाली एजेंसी करेगी। यानी कि जो भी कैंडिडेट है उसको 30 से 40 परसेंट करने होंगे जो उसको आते हैं, बाकी खाली छोड़ दे, यानी कि खाली ओएमआर शीट भी नहीं रहेगी और आपने पेपर भी कर दिया। ये सेटिंग हो गई, यानी कि खाली ओएमआर शीट छोड़ेंगे तो उस पर क्रॉस का निशान जो भी ड्यूटी देने वाला होगा वो डाल देगा और फिर वो चेक नहीं होगी। तो इसलिए तीस से चालीस परसेंट कर दो आप जो आपको आते हैं, और बाकी जो है वो आयोग के अधिकारी और पेपर चेक करने वाली एजेंसी करेगी। यानी कि जो पेपर चेक करते हैं और जो आयोग के अधिकारी हैं वो सारा काम कर देंगे, आपकी जो ओएमआर शीट है बाकी के पर्सन वो कर देंगे और फिर आपका जो रिजल्ट होगा उसमें नाम आ जाएगा। और जो डेंटल सर्जन की भर्ती है उसमें देखिएगा किस प्रकार से सेटिंग की गई थी। जो डेंटल सर्जन है उसमें देखिए गिरोह के सदस्य अभ्यर्थियों की ओएमआर शीट में इतने परसेंट ठीक कर देते थे कि उसे इंटरव्यू तक में कम नंबर मिलने पर भी उसका चयन हो जाता था। यानी कि आप सौ क्वेश्चन मान सकते हैं, सौ में से उसके अठानवे निन्यानवे क्वेश्चन ठीक कर देते थे, तो इंटरव्यू हो चाहे मत हो, इंटरव्यू में कम नंबर मिले तो भी उसका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये गिरोह पूरा पकड़ में आ गया है विजिलेंस डिपार्टमेंट को, जो डिप्टी सेक्रेटरी हैं वो भी पकड़ में आए हुए हैं। अब वो पेश किया गया था उनको हाई कोर्ट में। तो देखते हैं और क्या कुछ जो भी वैकेंसीज हैं उनके रिगार्डिंग क्या कुछ अपडेट आती है। Staff Nurse की जो वैकेंसी है वो रद्द होती है या नहीं होती है, या फिर जो डेंटल सर्जन की वैकेंसी है वो रद्द होती है या नहीं होती है, और कौन-कौन सी भर्तियों में इनका हाथ है, तो वो सारी जानकारी आपको धीरे-धीरे मैं प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो ये अपडेट थी आज की। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा ताकि और भी आपके साथी हैं उनको पता चल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार की अपडेट में। धन्यवाद।